हिंदी आचार्य की पंक्चुएशन मार्क्स की सीरीज में आज पढ़ेंगे इन्वर्टेड कॉमास के बारे में बच्चों। तो ये जो इन्वर्टेड कॉमास होते हैं, इनको कोटेशन मार्क्स भी कहते हैं और इनको कोट्स भी कहते हैं, कोट मार्क्स भी कहते हैं, स्पीच मार्क्स भी कहते हैं, इन्वर्टेड कॉमास तो कहते ही हैं, या टॉकिंग मार्क्स भी कहते हैं। ये ऐसे पंक्चुएशन मार्क्स होते हैं जो कि पेयर में, जो कि जोड़ों में इस्तेमाल होते हैं और ये बहुत सारे राइटिंग सिस्टम्स में इस्तेमाल होते हैं जो कि डायरेक्ट स्पीच या कोटेशन या किसी फ्रेज को अलग करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। यानी कि बच्चों दे, देखो जैसे कि इनके बहुत सारे नाम हैं, कोटेशन मार्क्स, कोट्स एटसेट्रा। ये इस्तेमाल होते हैं जब हम कोई वाक्य में किसी का बोला गया डायलॉग यूज़ करेंगे तो ज़्यादातर इन्वर्टेड कॉमास यहाँ पर यूज़ होते हैं, लेकिन इनके और भी यूजेस हैं, उनको एक एक करके पढ़ेंगे। एक बच्चों इनका यूज़ होता है कि they are also use to indicate that the meaning of the word और the phrase they surround should be taken to be in a different form that typically is associated with it. यानी कि कई बार अगर वाक्य के बीच में छोटा सा इन्वर्टेड कॉमास लगा के एक वर्ड को हमने इस्तेमाल किया ना, तो उस वर्ड का जो वैसे अर्थ है उससे थोड़ा सा अलग अर्थ की तरह उसको यूज किया जाएगा। एक तो ये इसका यूज हुआ। और इन्वर्टेड कॉमास और quotation marks are use to mark the exact words of a speaker और अ कोटेशन। तो जो वक्ता ने, तो जो बोलने वाले ने, स्पीकर ने कहा था, उसको एग्जैक्टली उसी तरह से जब हम लिखेंगे तो हम इसके लिए इन्वर्टेड कॉमास या कोटेशन मार्क्स को इस्तेमाल करेंगे। तो पहले वाले जो कोटेशन मार्क्स होते हैं उसको कहते हैं कोट, और उसके बाद में एंड में जो कोटेशन मार्क्स होते हैं उनको कहा जाता है अनकोट। तो ये जोड़ों में इस्तेमाल होते हैं। और एग्जाम्पल है इसका, she said quote I like helping others unquote. बच्चों समझ गए कि उसने कहा मुझे दूसरों की मदद करना अच्छा लगता है, तो इसमें हमने पहले इन्वर्टेड कॉमास लगाए कोट और इन इन्वर्टेड कॉमास को एंड किया अनकोट। दोनों जो इन्वर्टेड कॉमास हैं दोनों एक जैसे ही हैं, लेकिन बोलते समय हम उनको केवल कोट एंड अनकोट कहते हैं। और देखिए, Shakespeare says life is a tale told by an idiot full of sound and fury signifying nothing. अब ये जो कोट है यह शेक्सपियर का है और इस कोट को हमने बिल्कुल एग्जैक्टली उसी तरह से लिखा है, तो इसलिए हमने यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमास का इस्तेमाल किया है यहाँ पर। लेकिन बच्चों एक चीज़ आपने ध्यान दी होगी कि जो पिछला वीडियो हमने कोलन वाला किया था, जब उसमें भी हम कोटेशन दे रहे थे तब हमने कॉमा नहीं लगाया था, हमने कोलन्स लगाए थे। इस वीडियो में आप देख सकते हो कॉमा लगाया जाता है, ज़्यादातर कॉमा ही लगाया जाता है, लेकिन कई बार कोलन का इस्तेमाल भी किया जा सकता है कोटेशन से पहले।
अब बच्चों देखो एक चीज, जब हम किसी a quotation within a quotation is marked by a single inverted commas, जब हम किसी कोटेशन के बीच में एक कोटेशन को लिखेंगे ना, तब हम डबल वाले इन्वर्टेड कॉमास नहीं, तब हम सिंगल वाले इन्वर्टेड कॉमास को इस्तेमाल करेंगे। कैसे? He said, we often hear people say love makes life worth living. अब देखो बच्चों, यहाँ पर लव जो है, अगर एक कोटेशन के अंदर दूसरी कोटेशन आ रही है तो हमने उसको सिंगल कोटेशन में लिखा, इसको स्टार्ट किया हमने लव से और ये लव से कोट हुआ और लव पर ही अनकोट हुआ। यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक से वो नहीं आ पाया, लेकिन आप समझ जाइए कि एक कोटेशन चल रही है। हम लोगों को सुनते हैं कि जो प्यार है वह जिंदगी को जीना, जीने के लायक बना देता है। अब इस कोटेशन के अंदर जो प्यार शब्द है, यह एक कोटेशन के अंदर ही एक दूसरी कोटेशन है, तो उसके लिए हम डबल कोटेशन मार्क्स नहीं लगाएंगे, उसके लिए हम सिंगल कोटेशन मार्क्स लगाएंगे। तो बच्चों आप समझ गए हो इन्वर्टेड कॉमास या कोट्स के बारे में। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको पसंद आया। हिंदी आचार्य।